Welcome to ABT classes. ABT classes में आप सभी लोगों का स्वागत है। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप टॉप लेवल एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर लोअर लेवल की एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर पॉलिटी से प्रश्न आता है तो इस वीडियो से बाहर नहीं जाने वाला है जो ये हम लोग इस सीरीज को स्टार्ट किए हैं। तो आप अपने प्रैक्टिस को ज़्यादा से ज़्यादा बूस्ट कर सकते हैं, चाहे आप ssc की तैयारी कर रहे हो या फिर स्टेट पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हो, bpsc की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर rrb ntpc के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे आप यूपीएससी के लिए ही क्यों ना प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको ये वीडियो यूपीएससी के लिए भी वैलिड है। आप अच्छे से अपनी नॉलेज को बूस्ट कर सकते हो, आप अपनी प्रैक्टिस को बूस्ट कर सकते हो। चाहे आप, इसलिए मैंने बोला, चाहे आप टॉप मोस्ट की एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर छोटे से एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, एग्जाम कोई छोटा बड़ा नहीं होता, लेकिन कुछ लेवल होते हैं हर एक एग्जामों के। तो आप चाहे किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तो <clears throat> समझ में आ गया। तो यहाँ पर टॉपिक आज क्या होने वाला है मैं बता देना चाहता हूँ, Constitutional Development of India. <clears throat> Bharat में किस तरीके से संविधान का डेवलपमेंट हुआ, किस अलग-अलग कानून, अलग-अलग एक्ट आए जिससे कि भारत में संविधान धीरे-धीरे बनना शुरू हुआ, उसका एक बेस कैसे बना संविधान का, इन सभी टॉपिक पे आज हम चर्चा करेंगे। और <clears throat> जितने भी pyq होंगे इससे रिलेटेड आपको मिलेंगे और महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपको यहाँ पर इससे रिलेटेड मिलेंगे। तो चलते हैं प्रश्नों की ओर। Welcome to ABT classes. पहला प्रश्न है आप लोगों के स्क्रीन पे, प्रश्न है which act of British Parliament abolish the East India Company monopoly over trade in India. British संसद के किस अधिनियम ने भारत में व्यापार पर ब्रिटिश प्रो इंडिया कंपनी का एक अधिकार को समाप्त कर दिया? जो एक मोनोपोली बनी हो, बनी थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, उसकी मोनोपोली कौन से एक्ट के द्वारा खत्म किया गया? ऑप्शन ए है रेगुलेटिंग एक्ट, ऑप्शन बी है Pitt's India Act, option C है चार्टर एक्ट ऑफ 1813, या फिर इसमें से कोई नहीं, नन ऑफ the above. बिल्कुल, तो यहाँ पर जो चार्टर एक्ट था 1830 का, 1813 का जो चार्टर एक्ट था, इसमें जो मोनोपोली थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की, वो मोनोपोली खत्म कर दी गई थी। Option C is correct answer. लेकिन याद रखना है, ठीक है, टी के लिए और चाइना के लिए ये मोनोपोली अभी भी थी, ठीक है ना, तो याद रखना है इस चीज को, ठीक है ना। Trade with China and trade in tea, ये दोनों अभी बने हुए थे, बरकरार थे। इन दोनों के अलावा जो मोनोपोली थी इसे खत्म कर दी गई थी 1813 के एक्ट के द्वारा। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है by which of the following act legislative council of India receive the power to discuss the budget? समझ में आ रहा है, किस अधिनियम के द्वारा विधान परिषद में भारत को बजट पर चर्चा करने की शक्ति मिल गई? इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861 या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892 या फिर 1909 का काउंसिल एक्ट या फिर 1919 का काउंसिल एक्ट। कौन सा था ये एक्ट, ये बताना है। समझ में आ रही है बात? बिल्कुल। तो जो अठारह सौ बानवे का जो एक्ट था, 1892 का जो एक्ट आया, इस एक्ट के तहत क्या किया गया कि पावर दिया, दिया गया कि डिस्कस द बजट, आप बजट पर भी डिस्कस कर सकते हो। इससे पहले ये पावर नहीं था। बात समझ में आ गई। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है, in which of the following act the provision was made for the establishment of Supreme Court at Calcutta. Calcutta में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी, तो किस एक्ट के तहत की गई थी, प्रश्न ये है। बिल्कुल, तो रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 या फिर पिट्स इंडिया एक्ट ऑफ 1784 या फिर चार्टर एक्ट ऑफ 1813 या फिर चार्टर एक्ट ऑफ 1833, कौन सा जवाब इसमें सही होगा? बिल्कुल, तो यहाँ पे जो सही जवाब है वो है रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773। 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट था, इस एक्ट के तहत, ठीक है, इस एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी भारत में। कब की गई थी? तो 1774 में, 1774 में स्थापना की गई थी सुप्रीम कोर्ट की। बात समझ में आ गई। और जो एलिजा इम्पे थे, एलिजा इम्पे ये फर्स्ट चीफ जस्टिस थे इस सुप्रीम कोर्ट के। बात समझ में आई क्या? चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है, by which of the following act was the federal court in India created? किस एक्ट के तहत भारत में फेडरल कोर्ट बना? ठीक है ना, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम द्वारा भारत में संघीय कोर्ट बनाया गया? ठीक है, ऑप्शन है Indian council act 1861, government of India act 1909, government of India act 1919 या फिर नन ऑफ द एबव, इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल, तो यहाँ पर जो मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें से कोई भी नहीं है, नॉन ऑफ द एबव इसका जवाब है। बिल्कुल, तो क्यों है भाई नॉन ऑफ द एबव, क्या होगा सही जवाब? तो जो सही जवाब है वो है 1935, 1935 का जो एक्ट आया, 1935 का जो कानून आया, उसके तहत 1937 में 1935 का एक्ट था, इस एक्ट के तहत 1937 में फर्स्ट अक्टूबर को 1937 में बनाया गया था फेडरल कोर्ट इन इंडिया।
बात समझ में आ गई? फेडरल कोर्ट इन इंडिया को बनाया गया 1937 में। एक्ट कब का था? 1935। इसे बोलते हैं हिंदी में संघीय कोर्ट बनाया गया। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है the federal court in India was establish in the following year. बताओ भाई, अब तो मैंने इसका जवाब दिया था पहले कि किस वर्ष में बनाया गया। यहां पर आपसे एक्ट नहीं पूछ रहा है, किस एक्ट के तहत आया ये नहीं पूछ रहा, बल्कि बना पूछ रहा है कि किस वर्ष में बना था कोर्ट। बिल्कुल जी, तो यहाँ पर तो अभी हम लोग देख के ही आ रहे हैं कि 1937 में बन गया था। बात समझ में आ रही है ना? बिल्कुल। अगला प्रश्न है which of the following act set up dyarchy system at central level. वाह, क्या मजेदार प्रश्न है। प्रश्न ये है कि किस एक्ट के तहत जो डायर्की थी, जिसे द्वैत शासन प्रणाली बोलते हैं, ठीक है, तो इसे सेंट्रल लेवल पर कब लाया गया? सेंट्रल लेवल पर कब लाया गया? समझ में आ रहा है? सेंट्रल लेवल पर कब लाया गया? ऑप्शन है government of India act 1935, option B है 1990, ऑप्शन सी है इंडियन काउंसिल एक्ट 1909, या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1892। तो बताना है कि किस एक्ट के तहत ऐसा किया गया भाई। बिल्कुल, तो यहाँ पे जो सही जवाब है वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत जो डायर्की थी, जो डायर्की थी, जो द्वैत शासन प्रणाली चल रही थी, उसको, ठीक है, कहाँ कहाँ लाया गया? सेंट्रल लेवल पर लाया गया। प्रोविंस से कहाँ लाया गया? सेंटर पर लाया गया। इस बात को ध्यान रखना है, 1935 में ऐसा हुआ था। भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत डायर्की को लाया गया सेंट्रल लेवल पर, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है the act of 1909 was associated with. जो 1919 का जो एक्ट था या फिर अधिनियम था वो किससे संबंधित है? चार ऑप्शन दिए हैं यहाँ पर, किससे संबंधित है? पहला है introduction of separate electorate, decentralisation, dyarchy या फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल। पृथक निर्वाचन क्षेत्र की शुरुआत, विकेंद्रीकरण, द्वैत शासन या फिर विधान परिषद से संबंधित है। तो किससे संबंधित है भाई? तो 1919 का जो एक्ट है बहुत ही फेमस प्रश्न है भाई ये, चाहे आप ssc की तैयारी कर रहे होगे और चाहे bpsc की या फिर किसी यूपीएससी के एग्जाम की, हर एग्जामों में ये प्रश्न पूछा गया है। कभी आप हर एग्जामों का पेपर उठा के कभी देख लेना, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला कि ये जो वीडियो है हर एग्जामों के लिए फ़ायदेमंद है और आपके नॉलेज को और इस टॉपिक को बिल्कुल बूस्ट कर देगा, ठीक है। बिल्कुल जी, तो यहाँ पे जो सही जवाब है वो है इंट्रोडक्शन ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट कब लाया गया, ठीक है ना, 1909 के द्वारा लाया गया था, ठीक है ना, बिल्कुल। तो चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर, ठीक है। डायरी कब लाया गया सेंटर पे, अभी जस्ट हमने बताया, ठीक है, 1935 में, ठीक। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है Which of the following is are the principal feature of Government of India Act 1919? इसमें से कौन सा <clears throat> प्रिंसिपल फीचर है, प्रिंसिपल फीचर है किसका? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, 1919 का। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 था उसका कौन सा फीचर है इसमें से? ठीक है, पहला फीचर कह रहा है the introduction of dyarchy in the executive government of, of the provinces. ठीक है ना, क्या कह रहा है? Introduction of dyarchy in the executive government of the provinces. दूसरा क्या कह रहा है, ध्यान से समझना है। दूसरा कह रहा है the introduction of separate communal electorate for Muslim. 1919 की बात कर रहा है, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है, कब की बात कर रहा है, 35 वाली बात नहीं है, ये 1919 वाली एक्ट है। 35 में कहाँ लाया गया था? सेंटर पे लाया गया था, ये बात याद रखना है। 1935 सेंटर पे आया था और ये या, कहाँ की बात कर रहा है? 1919 की बात कर रहा है। तो इसलिए ऑप्शन ए क्या है, सही है, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्टली को इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है ना, executive government of the provinces में। उसके बाद सेकेंड क्या कह रहा है, introduction of separate communal electorate for Muslim. बहुत ही गलत सा जवाब स्टेटमेंट दे रखा है। ये वाला जो है ना, मुस्लिमों को जो कम्युनल इलेक्टोरेट की बात की जाती है, है ना, संप्रदाय के नाम पर वोट की बात की जाती है, तो ये 1909 में ही आ गया था, 1909 में ही आ गया था, न कि 1919 है इसका जवाब, ठीक है। तो ऑप्शन सेकेंड भाई यहाँ पे गड़बड़ हो गया, ऑप्शन सेकेंड क्या है यहाँ पे गड़बड़ है, सही नहीं है। प्रश्न 3 दे रहा है कि devolution of legislative authority by the centre of the provinces, बिल्कुल भाई ये भी सही है। यहाँ पे डेवोल्यूशन किया गया था लेजिस्लेटिव अथॉरिटी का by the centre of to the provinces, तो यहाँ पर 1 एंड 3 करेक्ट है, तो ऑप्शन सी जाएगा यहाँ पर, 1 एंड 3 इज करेक्ट, ठीक है, ऑप्शन सी। आई होप की चीज़ें समझ में आई होगी। यहाँ से आप काट दोगे इसको, ठीक है, ये सही था और ये सही था, ये तो पता है कि 1909 वाला पार्ट दिया हुआ मुस्लिमों को 1909 में दिया गया था पृथक निर्वाचन का। अगला प्रश्न है, ये थोड़ा सा प्रश्न बड़ा था इसलिए मैंने साइड साइड कर दिया है, ठीक है। अगला प्रश्न है, हाँ, अगर मैं बात करूँ पिछले प्रश्न की, जस्ट जो पीछे पूछा हमने वो आईएएस का पूछा हुआ प्रश्न है, ठीक है। तो, अ, मैंने क्या बोला, ssc वाले भी प्रश्न मिलेंगे, rrb वाले भी मिलेंगे और आपको यूपीएससी वाले भी मिलेंगे और पीसीएस वाले भी मिलेंगे, ठीक है। तो बने रहिएगा हमारे साथ। अगला प्रश्न है, कंसिडर द स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट क्या है, the Montagu Chelmsford reform of 1990 recommended granting voting right of all the women above the age of 21। क्या कह रहा है, 1919 जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम था उसके तहत इक्कीस वर्ष की सभी उम्र की महिलाओं को दे दिया गया था वोटिंग राइट। क्या ऐसा था? क्या ऐसा हुआ है हमारे यहाँ? किसी को याद आ रहा है कि ऐसा हुआ था? बिल्कुल नहीं याद आ रहा भाई, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था। इक्कीस साल और भी औरतों को, जेंट्स के बारे में कुछ कुछ कहता थोड़ा मोड़ा हम सोच सकते थे भाई को भी कभी किसी को दे दिया गया होगा, देखिए ये वो औरतों की बात कर दिया यार, तो ये सरासर झूठ बोल रहा है ये, ठीक है। तो ऑप्शन ए तो यहाँ पर कटना है, ऑप्शन वन क्या है यहाँ पे बिल्कुल गलत है। ऑप्शन सेकेंड की बात करते हैं, ऑप्शन टू, ऑप्शन टू क्या कह रहा है भाई, the government of India act of 1955 gave the women reserve seat in legislature. Legislature में रिजर्व सीट की बात करी थी, तो बिल्कुल करी थी भाई, ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही दे रखा है। ऑप्शन टू ओनली टू, मतलब कि यहाँ पर बी क्या है यहाँ पे सही है, ओनली टू यहाँ पर सही है, ठीक है, और वन क्या था गड़बड़ था, ऑप्शन वन क्या था गड़बड़ था। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है, <clears throat> कह रहा है with reference to Indian civil services which of the following statement is are correct. कौन सा इसमें से स्टेटमेंट सही है? पहला स्टेटमेंट की बात कर रहा है कि government of India act of 1990 provide for a separate examination for the Indian civil service which was to be held in India. ठीक है, which was to be held in India की बात कर रहा है, क्या ये सही है? ठीक है, बिल्कुल जी, ये बहुत ही सही जो स्टेटमेंट दे रखा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1990 के तहत ऐसा हुआ था कि यहाँ पर सेपरेट एग्जामिनेशन की बात की गई थी इंडियन सिविल सर्विसेज की, ठीक है ना, जो कि इंडिया में होना था। ऑप्शन वन करेक्ट है यहाँ पर। ये प्रश्न आर ओ आर ओ का पूछा हुआ प्रश्न है, याद रखना यूपी का। सेकेंड क्वेश्चन है, the Indian civil services in 1941 the percentage of Indian was more as compare to the European. ठीक है ना, तो कह रहे हैं कि यहाँ पर इंडियन सिविल सर्विस उन्नीस सौ सिविल सर्विस नाइनटीन फोर्टी वन के तहत जो परसेंटेज था इंडियन का वो ज़्यादा था यूरोपियन के कंपेयर में। बिल्कुल जी, 1941 में बहुत ज़्यादा परसेंटेज था इंडिया का comparison to European. Option second भी सही है यहाँ पर, तो यहाँ पर चुन लेते हैं कौन सा होगा, one two, both one and two are correct यहाँ पे। ऑप्शन सी क्या है यहाँ पर बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है, which of the following act introduce the principle of constitutional autocracy. इसमें से किस एक्ट के तहत कॉन्स्टिट्यूशनल ऑटोक्रेसी के सिद्धांत को कहीं ना कहीं इंट्रोड्यूस किया गया था? ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल ऑटोक्रेसी के सिद्धांत को इंट्रोड्यूस किया गया था, ये पूछ रहा है। तो कौन सा जवाब होगा, इंडियन काउंसिल एक्ट 1909 या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 या फिर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट ऑफ 1947। तो भाई कौन सा था वो? बिल्कुल जी, तो यहाँ पर जो था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था। कौन सा बता सकते हो क्या? किसी को जवाब आ रहा है तो बताएं भाई।
ठीक है, तो बिल्कुल जी जो सही जवाब है वो है 1935 वाला, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत, ठीक है ना। यहाँ पर कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की के प्रिंसिपल सिद्धांत देखने को हमें मिलते हैं, ठीक है। चलते हैं अगला प्रश्न की ओर। क्या पता है कि क्यों, क्या रीजन पता है? रीजन पता है क्या क्यों? अगर किसी को पता हो रीजन तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। अगर रीजन पता हो इसका क्यों तो आप लोग इसका कमेंट बॉक्स में जवाब जरूर देना, क्यों ऐसा पूछ रहा है, कह रहा है प्रश्न, क्वेश्चन। हाँ, अगला प्रश्न है, Indian legislature was made bicameral for the first time. Indian legislature को पहली बार बाई कैमरल बनाया गया, पहली बार, है ना। वो किस वर्ष की बात कर रहा है, किस एक्ट की बात कर रहा है, किस एक्ट के तहत ऐसा हुआ था, ठीक है। Indian council act 1892, Indian council act 1909, government of India act 1919 या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। बिल्कुल जी, तो यहाँ पर बाई कैमरल 1919, ठीक है ना। Indian legislature was made bicameral for the first time by government of India act 1919, 1919 के तहत बनाया गया था, याद रखना 1919, ठीक है, फर्स्ट टाइम, ठीक है, क्या फर्स्ट टाइम 1919। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न को चलते हैं। Which of the following act introduce a bicameral legislature the centre. अभी मैंने बताया पिछले प्रश्नों में, याद आया, पिछला प्रश्न रिकॉल करो, सेकेंड या थर्ड प्रश्न था वो, ठीक है, याद आया क्या? बिल्कुल याद आना चाहिए। Which of the following act introduce a bicameral legislature at the centre, ठीक है, तो क्या होगा जवाब सेंटर पे? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में आप लोग जरूर दीजिएगा। एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए छोड़ता हूं, जवाब दीजिएगा जरूर, ठीक है ना। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर, ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और ये रहा प्रश्न, which act for the first time made it possible for Indian to take some share in administration of their country. किस एक्ट के तहत पहली बार पॉसिबल किया गया कि यहाँ पर इंडियन को भी कुछ एडमिनिस्ट्रेशन में पार्ट दिया जाए, ठीक है ना, कुछ उनको भी है, वो भी पार्टिसिपेट कर सकें, ठीक है ना, एडमिनिस्ट्रेशन में। तो कौन सा था वो, ठीक है ना, चार्टर ऑफ एक्ट ऑफ 1833 या फिर चार्टर एक्ट ऑफ 1853 या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 या फिर इंडियन काउंसिल एक्ट 1861, ठीक है। तो क्या होगा जवाब इसका, ठीक है, 33, 53, 58 या फिर 61, क्या होगा जवाब? बिल्कुल, तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो है 1833, चार्टर ऑफ एक्ट ऑफ 1833 के तहत ऐसा किया गया था, ठीक है ना। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ their country में कुछ शेयर मिल जाए भारतीयों का, ऑप्शन ए क्या है यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है, 1833 के एक्ट के तहत ऐसा किया गया था। अगला प्रश्न है, क्योंकि ये जो प्रश्न है ना, यहाँ पे हमेशा लोगों को कुछ न कुछ डाउट रहते हैं, क्लियरिटी नहीं हो पाती है, तो इस जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा क्लियरिटी आपको मिलती रहेगी। The distribution of power between center and state as in the Constitution of India is based on which of the following plans?
कह रहे हैं कि यहाँ पर पावर का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया किसके बीच में भाई, सेंटर और स्टेट के बीच में, है ना। As in the constitution of India, जिस तरीके से हमारे संविधान में ना, है ना, बांटा गया है कि ये सेंटर का पावर है, ये स्टेट का पावर है, ठीक है ना, उसी तरीके से प्री इंडिपेंडेंस में किया गया था, स्वतंत्र से पहले, स्वतंत्रता से पहले के कुछ एक्ट के तहत ऐसा हुआ था। तो कौन से एक्ट में हुआ था, कौन सा कानून था, कौन सा रिफॉर्म था भाई, ये बताना है, ठीक है। तो किसमें ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन हुआ था? ऑप्शन ए कह रहा है 1909 में, ऑप्शन बी कह रहा है 1919 में, ऑप्शन सी कह रहा है कि थर्टी फाइव, थर्टी फाइव वाले में, ऑप्शन डी कह रहा है कि 1947 वाले में। बिल्कुल, तो यहाँ पे जो हुआ था ऐसा कार्य वो था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 बिल्कुल यहाँ पे सही जवाब है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से बहुत सारे हमारे संविधान में प्रोविजन लिए गए हैं भाई, मैक्सिमम प्रोविजन यहीं से ले लिए गए हैं, ठीक है ना। और मैंने अभी बताया कि यहाँ पर क्या किया गया था, ये divide legislature power between central and provincial legislature. यहाँ पे क्या किया गया था, डिवाइड कर दिया गया था पावर को, ठीक है ना। और डायरेक्टरी को कहाँ से हटाया गया था, प्रोविंस से हटाया गया दिया गया था और सेंटर पे ला दिया गया था, ठीक है ना। चलो भाई चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ओके, तो अगला प्रश्न है क्या है भाई कि in the federation establish under the act of 1935 residuary power were given to, कह रहे कि रेसिड्यू पावर किसे दिया? रेसिड्यू मतलब होता है बच गया। मान लो कुछ ऐसे चीजें हैं कि जो कि मान लो कि जैसे संविधान बन चुका है, यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट है, ठीक है। तो जो उस समय जब संविधान बना उस समय थोड़ी ये बात किया जाता कि हमारे यहाँ स्पेस टेक्नोलॉजी आएगी, कंप्यूटर आएगा, ये सारी बातें उसमें नहीं थी, है ना। तो इन सभी चीज़ों को किस में मेंशन किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, रेसिड्यूरी सब्जेक्ट हो गया। ये क्या हो गया, रेसिड्यू जो बचे हुए अवशेष हो गए, जो कुछ अलग से बाद में आ जाएंगे कोई ऐसे, है ना, नियम कानून या फिर कोई चीज़, कोई प्रोविजन, तो ये क्या है, रेसिड्यू हो गया। तो क-, वही कह रहे कि यहाँ पर रेसिड्यूरी जो सब्जेक्ट थे, है ना, वो किसको दिए गए थे भाई, ठीक है, फेडरल लेजिस्लेचर को, प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को, गवर्नर जनरल को, फिर प्रोविंशियल गवर्नर को दिए गए थे। किसको दे दिए गए थे रेसिड्यूरी? तो बिल्कुल जी, तो रेसिड्यूरी पता है आप लोगों को, बहुत से लोगों को पता भी होगा कि गवर्नर जनरल को जो भी रेसिड्यूरी पावर थे वो दिए गए थे गवर्नर जनरल को, ठीक है ना, रेसिड्यू पावर। अगला प्रश्न है which of the following is not an important and permanent constituent in the constituent history of the India as adopted in the government of India act of 1935। बहुत ही मजेदार प्रश्न है, बताना है कि कौन सा इसमें सही जवाब होगा, विच इज करेक्ट, कौन सा इसमें सही जवाब होगा भाई। ऑप्शन ए कह रहा है कि a written constitution for the country, option B कह रहा है elected representative responsible to the legislature, option C कह रहा है envisaging a scheme of federation, option D कह रहा है कि nomination of official member of the legislature, ठीक है।
तो बात समझ में आ गई। तो 1935 में कौन सा प्रोविजन था, ठीक है ना, बिल्कुल भाई। तो देखो यहाँ पर जो 1935 का जो प्रोविजन फेडरेशन के बारे में बात किया था, जी बिल्कुल बात किया, हम पढ़ इसका क्वेश्चन लगा चुके हैं। फिर यहाँ पे क्या nomination of official member of the legislature, बिल्कुल यहाँ भी हुआ था, ये भी था। बी कह रहा है कि elected representative responsible for the legislature, ये भी था, ये भी था कि भाई आप क्या होगे, रिस्पॉन्सिबल होगे। लेकिन यहाँ पर written constitution for the country ये कोई नहीं था। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ऑप्शन ए, है ना, ऑप्शन ए होगा। नोट की बात करता नोट इंपॉर्टेंट, तो यहाँ पर ऑप्शन ए। समझ में आई क्या बात? तो याद रखना, बहुत ही मजेदार प्रश्न था ये, ठीक है ना, बिल्कुल भाई। और अगला प्रश्न है, one amongst the following was not an salient feature of the government of India act 1935। कौन सा इसमें से फीचर नहीं है, है ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का, इसमें से कौन सा एक्ट नहीं है? प्रश्न कह रहा है कि the act provided for all India federation, ठीक है, कि एक्ट प्रोवाइड किया गया था ऑल इंडिया फेडरेशन के लिए, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि residuary subject were allocated to provincial legislature. C कह रहा है it mark the beginning of provincial autonomy. D कह रहा है कि it abolish diarchy the provincial level and introduce at the centre, ठीक है। याद रखना क्या कह रहा है कि नोट की बात कर रहा है, नहीं की बात कर रहा है, ठीक है, नहीं की बात कर रहा है, तो ध्यान से चूज चूज करना है, ठीक है, बिल्कुल। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, residuary subject were allocated to provincial legislature, ठीक है। तो जो रेसिड्यूरी सब्जेक्ट थे उसको प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को दे दिए गए थे। ये वाला ऑप्शन क्या है यहाँ पे नोट करेक्ट है, यहाँ पर याद रखना, ठीक है। और सब क्या है बिल्कुल सही दिए हुए हैं, क्योंकि हमें गलत को चूज करना था, ठीक है। ये ये सही है, ये सही है, ये सही है, ये वाला गलत था, और यही क्या है हमारा जवाब है इस प्रश्न का, ठीक है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, रेसिड्यूरी पावर किसको दिया गया था अभी बताया है जस्ट, ये गवर्नर जनरल को दिया गया था, ना कि प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को दिया गया था। समझ में आ रहा है ना? तो ये किसको दिया गया है, गवर्नर जनरल को, ना कि इन प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को दिया गया। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या next, why is the government of India act 1935 important? क्यों इंपॉर्टेंट है भाई ये, इतना बहुत बोला जाता है कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या चार ऑप्शन में से चूज करो भाई, क्या होगा इसका सही जवाब? It is main source of constitution of India, it gave independence to India, it envisage partition इसके, और it abolish the native states. क्या सही जवाब है भाई, ठीक है ना। <clears throat> तो जो सही है ये मेन सोर्स, मैंने बताया ना कि बहुत सारे पार्ट यहाँ से लिए गए हैं हमारे संविधान में, तो ये मेन सोर्स है हमारे संविधान का, बिल्कुल जी। अगला प्रश्न है, which of the following act led to the separation of Burma from India? किस एक्ट के तहत बर्मा का सेपरेशन हो गया, बर्मा मतलब म्यांमार है ना, उसका सेपरेशन हो गया इंडिया से 1909 के तहत, 1919 के तहत, 1935 एक्ट के तहत या फिर 1947 एक्ट के तहत हुआ था। बिल्कुल, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी 1935 एक्ट के तहत, है ना, यहाँ पर सेपरेशन हो गया था बर्मा और इंडिया का 1935 एक्ट के तहत। ठीक है, बहुत ही मजेदार प्रश्न है भाई। In how many provinces was the Congress ministry form the election of the year 1937? 1937 में जब इलेक्शन हुआ था तो जो कांग्रेस मिनिस्ट्री थी वो कितने <clears throat> प्रोविंसेस में, है ना, अपनी सरकार बनाई थी? ठीक है, ये पूछ रहा है। बिल्कुल, तो याद रखना भाई, तो यहाँ पर जो इलेक्शन हुआ था 11 प्रोविंस में इलेक्शन हुए थे। कितने में हुए थे? 11 प्रोविंस में इलेक्शन हुए थे और 11 में से 8 प्रोविंसेस में क्या हुआ था, इन्होंने अपना सरकार बनाया था। क्योंकि यहाँ पर गिवन ऑप्शन में से कोई भी सही नहीं है, ठीक है ना, गिवन ऑप्शन में से कोई भी यहाँ पर सही नहीं है, ठीक है, बिल्कुल जी। तो 11 में से क्या बनाया है, 8 में यहाँ पे अपनी सरकार बनाई थी, ठीक है। कहाँ कहाँ बनाई थी अगर जानना है तो जान लो भाई। <clears throat> देखो चलो 8 प्रोविंसेस थी, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लिस्ट हैं, 11 बताना पड़ेगा, 11 में से 8 में, तो इसको छोड़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, ठीक है। अगले प्रश्न के 8 याद रखना, 8 में बनी थी 11 में से, ठीक। चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है, the proposal for framing of the constitution of India by an elected constitution assembly was made by. कह जो प्रपोजल हुआ था संविधान को फ्रेम करने का, framing of the constitution of India, elected constitution assembly was made by, ठीक है। हाँ भाई, तो जो बनी थी संविधान सभा बनी थी, है ना, तो वो किसके तहत बनी थी? साइमन कमीशन के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 के द्वारा, क्रिप्स मिशन के द्वारा या फिर ब्रिटिश कैबिनेट डेलीगेशन के द्वारा, किसके द्वारा बना था भाई? बिल्कुल, तो क्रिप्स मिशन, ठीक है, क्रिप्स मिशन की बात चलती है इसमें, जो प्रपोजल था कि संविधान बनना चाहिए भारत के लिए, है ना, तो यहाँ पे प्रपोजल कौन दिया है भाई? बिल्कुल, तो क्रिप्स मिशन क्या है, बिल्कुल सही जवाब है। क्रिप्स मिशन कब आया था भाई? 1942 में, ठीक है। इसने बात किया था कि संविधान बनना चाहिए और जैसे ही वर्ल्ड वार डब्ल्यू डब्ल्यू टू खत्म हो जाएगा भारत के संविधान बनेगी, संविधान सभा बनेगी, ठीक है ना, संविधान बनाने के लिए, ठीक है। तो याद रखना 1942 क्रिप्स मिशन, ठीक है, sir Stafford Cripps. As per cabinet mission plan, <clears throat> कह रहे कि कैबिनेट मिशन प्लान के द्वारा in the constituent assembly to decide allotted members seat in provinces one representative was ratio to which population. कह रहा है कि जब इलेक्शन हुआ था, जब संविधान सभा बनने लगा, ठीक है, उस समय कितने, एक, एक जो सीट थी, एक सीट कितने लोगों पर डिसाइडेड थी? प्रश्न ये है कि एक सीट कितने लोगों पर डिसाइडेड थी, कितनी जनसंख्या पर, 8 लाख पे, 10 लाख पे, 12 लाख पे या फिर 15 लाख जनसंख्या पे ये डिसाइडेड थी। बिल्कुल जी, तो ये जो सीटें डिसाइडेड थी वो 10 लाख के जनसंख्या पे डिसाइडेड थी। ऑप्शन नंबर क्या है यहाँ पर, बी, 10 लाख पर एक सीट यहाँ पर डिसाइडेड थी, ठीक है ना। किसके द्वारा? कैबिनेट मिशन प्लान के द्वारा। कैबिनेट मिशन कब आया था? 1946 में। कब आया था? 1946 में आया था कैबिनेट मिशन प्लान, ठीक है। कौन कौन थे भाई इसमें? 3 मेंबर थे इसमें। एक थे सर स्टैफोर्ड क्रिप्स थे जो कि 1942 में भी थे, ठीक है, याद रखना क्रिप्स मिशन के समय, और ए भी अलेक्जेंडर थे और एक थे पैथिक लॉरेंस। इन तीनों का नाम याद रखिएगा, इन तीनों व्यक्तियों का नाम पूछा जाता है, ठीक है, कैबिनेट मिशन प्लान, ठीक है। अगला प्रश्न है, who among the following person was not a member of the cabinet mission. जो यहाँ पर दिया हुआ है इसमें से कौन व्यक्ति कैबिनेट मिशन का पार्ट नहीं है? कौन व्यक्ति कैबिनेट मिशन का पार्ट नहीं था, ठीक है ना। William Woods, Pethick Lawrence, Stafford Cripps या फिर ए वी अलेक्जेंडर। तो मैंने अभी जस्ट पिछले वीडियो में बताया, पिछले है ना, बताया क्वेश्चन में कि कौन कौन व्यक्ति थे। 3 व्यक्ति को नाम मैंने बताया, एक व्यक्ति को हटा देना है और वो कौन है भाई उसको खोजना है, ठीक है, बिल्कुल। तो मैंने बताया कि पैथिक लॉरेंस थे, ए वी अलेक्जेंडर थे, स्टैफोर्ड क्रिप्स थे, मैंने इनके बारे में नहीं बताया, तो यही ये वो व्यक्ति हैं और यही क्या है आपका सही जवाब है। समझ में आया क्या? विलियम वुड नहीं थे, ये तीनों व्यक्ति थे, इन लोगों का नाम याद रखना होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, in the interim government form in 1946 the vice president of executive council was. कौन था वाइस प्रेसिडेंट एग्जीक्यूटिव काउंसिल का, ठीक है। In the interim government of, in the interim government form in 1946 vice president of executive council कौन था यहाँ पे? ये थे जवाहरलाल नेहरू थे, एस राधाकृष्णन थे, या फिर राजगोपालाचारी थे, या फिर राजेंद्र प्रसाद जी थे, ठीक है। कौन थे यहाँ पर, ठीक है, बिल्कुल जी। तो यहाँ पर जो थे वो थे जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। Vice president of executive council was Jawaharlal Nehru, ठीक है। देखो 24 अगस्त को, 24 अगस्त 1946 को इंटरिम गवर्नमेंट का अनाउंस किया गया था। कब हुआ था? 24 अगस्त 1946 की एंट्री, इंटरिम गवर्नमेंट को अनाउंस किया गया था कि भाई बनना है, ठीक है ना, इंटरिम गवर्नमेंट को, ठीक है ना, याद रखना। पहली बैठक कब हुई सबको पता होगा, 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक हुई थी, ठीक है, ये तो सबको ही पता होगा जहां तक मुझे लगता है। अगला प्रश्न है, who gave the idea of constituent assembly firstly for the formation of constitution of India, constitution for India. किसने आइडिया दिया था संविधान सभा बनाने के लिए पहली बार, है ना?
कौन आइडिया दिया था संविधान सभा बने, ठीक है, भारत के संविधान बनाने के लिए, ठीक है। तो ये आइडिया कौन दिया है? सी राजगोपाल, स्वराज पार्टी 1934 में दिया है, या फिर कांग्रेस पार्टी 1936 में दिया है, या फिर मुस्लिम लीग 1942 में दिया है, या फिर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस 1946 के द्वारा दिया गया। बिल्कुल, तो यहाँ पर जो दिया गया है ये दिया गया है स्वराज पार्टी के द्वारा, ऑप्शन ए, स्वराज पार्टी के द्वारा 1934 में ये पहला बार सुझाव दिया गया था, ठीक है ना, संविधान सभा बनाने का। अगला प्रश्न है, Which of the following statement are correct, कौन से इसमें से स्टेटमेंट सही है regarding the Indian constituent assembly, Bharat संविधान सभा के बारे में कौन सा जवाब सही है, ठीक है। कि it was not based on adult franchise, यह एडल्ट फ्रेंचाइज पे बेस्ड नहीं था। कह रहा है कि यह एडल्ट फ्रेंचाइज पर बेस्ड नहीं था। दूसरा कह रहा है it it resulted from direct election, क्या कह रहा है? It result from direct election. C कह रहा है it was not a multi party body, यह मल्टी पार्टी बॉडी नहीं था। डी कह रहा है it work through several committee, यह बहुत कमिटी के साथ मिलकर कार्य किया करती थी। तो क्या होगा सही जवाब? कह रहा है कि इट वाज, पहला क्या कह रहा है, it was not an adult franchise, it was not based on adult franchise. कह रहा है कि एडल्ट फ्रेंचाइज पर यह बेस्ड नहीं था, ठीक है। तो बिल्कुल सही कह रहा है, यहाँ पे कोई भी एडल्ट फ्रेंचाइज वाली कोई स्कीम नहीं आई थी भाई उस समय, ठीक है ना। ओके सॉरी। बी कह रहा है इट रिजल्ट फ्रॉम डायरेक्ट, बिल्कुल डायरेक्ट इलेक्शन नहीं हुआ था यार, ये गड़बड़ दे दिया। डायरेक्ट इलेक्शन कहाँ हुआ था? तो बी तो काट देना है। बी कहाँ कहाँ कटा भाई? बी यहाँ कटा, बी यहाँ कटा और बी यहाँ भी कटा। इसका मतलब कि हमें मिल चुका है ऑप्शन नंबर ए और डी सही होगा। It was not a party multi party body, कह रहे कि ये मल्टी पार्टी बॉडी नहीं था, ठीक है, ठीक है भाई, मल्टी पार्टी बॉडी नहीं था, ठीक है, नॉट मल्टी पार्टी बॉडी, ये गलत है कि बहुत से यहाँ पे मल्टी पार्टी बॉडी थे, तो ये भी गलत दिया, दिया हुआ है, ठीक है ना। और डी कह रहा है it work through the several committee, हाँ बिल्कुल यहाँ पे बहुत सी कमेटी थी, इसके इसके लिए आप लोगों ने पढ़ा होगा, अलग अलग कमेटियाँ थी, है ना, इसके लिए ऑप्शन ए और डी क्या है यहाँ पर सही है, ठीक है। ये प्रश्न बहुत ही बड़े एग्जाम का है, याद रखिएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। Member of constituent assembly who drafted the constitution of India were, ठीक है, बिल्कुल कह रहे कि member of constituent assembly who drafted the constitution of India were, कौन थे, कैसे इनको किया गया था नॉमिनेशन इनका? तो क्या nominated by British parliament, nominate by governor general, elected by legislative assembly of various provinces, या फिर elected by the Indian Congress and Muslim League. कैसे इलेक्ट होकर के आए थे भाई ये लोग, ठीक है, यहाँ पर <clears throat> जो भी लोग ड्राफ्ट कर रहे थे, संविधान को बना रहे थे, कैसे यहाँ पर चले आए थे? <clears throat> बिल्कुल, तो ये आए थे कैसे? Elected by legislative assembly of various provinces, ठीक है ना, अलग अलग प्रोविंसेस के लेजिस्लेटिव असेंबली से ये लोग इलेक्ट होकर के आए थे, ठीक है, याद रखना है, लेजिस्लेटिव असेंबली से इलेक्ट होकर के आए थे, समझ में आ रही है बात ना।
अगला प्रश्न है, who was the first elected chairman of constituent assembly? कौन पहला इलेक्टेड चेयरमैन था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का? Who was the first elected chairman of constituent assembly? Option A है बी आर अंबेडकर, ऑप्शन बी है, अम, सच्चिदानंद सिन्हा, ऑप्शन सी है राजेंद्र प्रसाद जी, ऑप्शन डी है एस राधाकृष्णन। बिल्कुल, तो यहाँ पर जो सही जवाब है वो है राजेंद्र प्रसाद, ठीक है ना। Elected chairman of constituent assembly कौन थे? राजेंद्र प्रसाद जी थे। Option number C is the correct answer, ठीक है ना। ओके, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, the constituent assembly set up a drafting committee under the chairmanship of doctor B R Ambedkar, ठीक है ना। बी आर अंबेडकर के चेयरमैनशिप में ये ड्राफ्ट किया गया था। तो पूछ रहा है कि किस वर्ष में या फिर किस डे, डे को किया गया था ये ड्राफ्ट, ठीक है। The constituent assembly set up drafting committee under the chairmanship of doctor B R Ambedkar. तो कह रहे थर्टीन दिसंबर नाइनटीन फोर्टी सिक्स या फिर ट्वेंटी टू जनवरी नाइनटीन फोर्टी सेवन या फिर थर्ड जनवरी नाइनटीन फोर्टी सेवन या फिर ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन। तो भाई किस वर्ष में किया गया है, इसका सही जवाब क्या होगा? तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर, अ, थर्ड जनवरी नाइनटीन फोर्टी सेवन या फिर ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन, कब इसका सही जवाब? ओके, तो twenty ninth August nineteen forty seven, twenty ninth August nineteen forty seven को <clears throat> बनाया गया था chairmanship of B R Ambedkar के, ठीक है, ड्राफ्टिंग कमेटी, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। अगला प्रश्न है, who was the constitutional adviser at the time of formation of the constitution? कह रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर कौन थे <clears throat> जब संविधान बन रहा था उस समय, कॉन्स्टिट्यूशन के एडवाइजर कौन थे? बिल्कुल, तो, तो सही जवाब है, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, B R Ambedkar, Rajendra Prasad ji, B N Rao या फिर के एम मुंशी। तो यहाँ पर बी एन राव जी थे। इनका जो पूरा नाम है वो है <clears throat> Bengal Narsingh राव। क्या नाम है? Bengal Narsingh Rao, B N Rao, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, when did constituent assembly adopt the national flag? किस वर्ष में संविधान सभा ने नेशनल फ्लैग को अडॉप्ट किया? बहुत ही, अ, बहुत टफ प्रश्न नहीं है, इजी सा प्रश्न है। मैक्सिमम लोगों को ये जवाब पता भी होगा कि बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ऐसा हुआ था, ठीक है, बिल्कुल ही सबको पता है, इसलिए हम थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, the design of, consider following statement, है ना, इस स्टेटमेंट को चूज करना है। Design for national flag was adopted by the constituent assembly of India on twenty second July nineteen forty seven, ठीक है। तो सबको पता है कि भाई उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ही हुआ था, बिल्कुल अभी जब हम देख करके आ रहे हैं तो ये तो सही ऑप्शन है, ठीक है।
The wheel in the national flag has 21 spoke, correct, national flag में 21 बिल्कुल गलत बोल रहा है भाई, 24 स्पोक होते हैं, तो ये तो गलत हो गया। Ratio of width of national flag to its length is, यहाँ पे कह रहा है कि कितना होता है, थ्री रेशियो फोर, क्या होता है इतना, टू, टू रेशियो थ्री होता है ना, थ्री रेशियो फोर होता है, तो ये भी गलती ये दे रहा है, ठीक है ना। ऑप्शन 1 सही है, मतलब कि ओनली 1 इज करेक्ट, ठीक है। ओके, चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है, Who among the following advised that Indian National Congress should be disbanded as a political party after the independence of India? स्वतंत्रता के बाद ये जो पार्टी है इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसको ख़त्म कर देना चाहिए, ये बात किसने कहा था? बिल्कुल जी, देश के पितामह महात्मा गांधी ने ये बात कहा था, ठीक है, कि इस, इसे ख़त्म कर दें, क्योंकि इस, इस, ये पार्टी ने देश को आज़ाद कराने में हेल्प किया है, इस पार्टी का लोग फ़ायदा भी गलत इस्तेमाल कर सकते हैं एज ए पॉलिटिकल मुद्दा बना करके, ठीक है, इसीलिए महात्मा गांधी ने ये बात कहा था। अगला प्रश्न है, who was the president of Indian National Congress at the time of partition of India? जब भारत का पार्टीशन चल रहा था उस वक्त, उस वक्त कौन थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट, अध्यक्ष कौन थे, ये बताना है। जे बी कृपलानी थे, नेहरू जी थे, या फिर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जी थे, या फिर सी राजगोपालाचारी थे, कौन थे? बिल्कुल तो ये थे जे बी कृपलानी, याद रखिएगा जे बी कृपलानी, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि, अ, constituent assembly, uh, was Congress and Congress was India, who said this? भाई गजब का स्टेटमेंट है, कह रहा है कि किसने ये बात कही थी कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वाज कांग्रेस और कांग्रेस क्या है, इंडिया है। Who said this? Austin ने, सी आर एटली ने, विंस्टन चर्चिल ने, या फिर लॉर्ड माउंट बेटन ने? कौन कहा था ये बात? बिल्कुल जी, तो ये बात कहा था ऑस्टिन ने, ये बात कहा था। कौन कहा था ये बात? ऑस्टिन ने कहा था। याद रखिएगा, बहुत ही मजेदार प्रश्न है और ये किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। Who said India is a quasi federal state? किसने कहा था कि इंडिया जो है एक क्वासी फेडरल है, ठीक है। क्वासी फेडरल नाम कौन दिया इंडिया को? लो-, लॉर्ड बिर्स ने, आइवर जेनिंग ने, एच जे लास्की ने, या फिर केसी वेयर ने? बिल्कुल जी, तो केसी वेयर ने। किसने कहा था? केसी वेयर ने ये बात कहा था कि इंडिया क्या है, एक क्वासी फेडरल है, ठीक है। आई होप कि आप लोग समझ रहे हो क्वासी फेडरल का मतलब क्या होता है, ठीक है ना। How many, uh, womens members were there in Indian constituent assembly? कितनी महिलाएँ थी, है ना, इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कितनी महिलाओं ने पार्टिसिपेशन किया था? 15, 13, 12, 10। बिल्कुल जी, तो यहाँ पे 15 महिलाओं ने पार्टिसिपेशन दिखाया था अपना। कितनी महिलाएँ थी? 15 महिलाएँ थी, ठीक है। तो ये, अ, आज का सेशन यहाँ पे समाप्त होता है, ठीक है। और कैसा लगा ये वीडियो, क्या आप लोगों को कुछ इससे नॉलेज मिला, सीखने को मिला? आप लोग ज़रूर अपने, अ, विचार को कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं और कुछ सुझाव है तो आप ज़रूर हमें दे सकते हैं। थैंक्स फॉर लिसनिंग। जय हिंद।